बात हुई हॉस्पिटल रश करने से और दुपहर का वक्त हो गया है और बहुत भूट लगी थी तो मैं खा रही हूँ दाल चावल एडवांस हॉस्पिटल की कैंटीन में और धरम दादा खा रहे हैं अपना फेवरेट चाइनीज कि हम हॉस्पिटल में हैं क्यों कि संतोष भाया की तपयत जो है वो पिछले कुछ तिनों से ठीक नहीं थी पर सो उन्हें मुझे बताया कि उन्हें ठीक नहीं लग रहा है उन्हें अपनी सिंटम्स पताया तो मुझे कुछ गढ़ लगी और जो उनके लोकल डाइग्टर ने ड कर रहा हूं क्योंकि उनका बीपी बहुत ज्यादा है हलाकि अल्ना का शुक्र है कि नतिंग टू वरी सब कुछ ठीक है वो अंडर ट्रीट्मेंट है और सही वक पे पहुंच गये है तो इसलिए मैं और धरंदादा यहां आय थे हम उनकी जरूरत की चीजे सब देके उनको सब्सक्राइब करके डॉक्टर से मैंने बात बात कर ली है सब कुछ सही है विया कोई टेंशन नहीं ठीक लग रहा है मेरी डॉक्टर से बात हो गई है जल्दी एकदम मस्त फिट हो जाओगी और निकलते वक्त नजर पड़ी उस कमरे पे जहां पिछले साल हम पापा को लेक से यहीं पर